आज का जो हमारा टॉपिक है ये है inheritance in Python. Python में inheritance. ये inheritance क्या होता है? Inheritance is the ability for a class to inherit properties from another class. Inheritance का मतलब होता है कि हमारे पास एक क्लास है जो पहले से बना हुआ है, ठीक है। अब हम लोग एक नया क्लास बनाने जा रहे हैं और नए क्लास में ये जो पहले से क्लास बना हुआ है हमें उसका प्रॉपर्टीज चाहिए। तो एक तो तरीका है कि दोबारा बना लो दूसरे क्लास में, और एक दूसरा तरीका क्या है कि अगर कुछ प्रॉपर्टीज पहले से कहीं पे बना हुआ है और अगर हमें वो चाहिए किसी दूसरे क्लास में, तो हम वहां से इनहेरिट कर सकते हैं उसको, हम वहां से उसको इनहेरिट कर सकते हैं। तो इसका मतलब कि हमें उसको दोबारा बनाना नहीं पड़ेगा। जो पहले से किसी क्लास के अंदर में है वो प्रॉपर्टीज को हम दूसरे क्लास में इनहेरिट कर सकते हैं। तो inheritance is the ability for a class to inherit properties from another class, ठीक है। तो the class which inherits the properties is called child class या फिर सब क्लास या फिर derived class, and the class which is inherited, और जो क्लास इनहेरिट होता है उसको क्या बोलते हैं? अगर जो करता है उसको चाइल्ड बोलते हैं तो इसको पेरेंट बोलते हैं, अगर उसको सब क्लास बोलते हैं तो इसको super क्लास बोलते हैं, अगर उसको डेराइव्ड क्लास बोलते हैं तो इसको बेस क्लास बोलते हैं। मतलब जो इनहेरिट करता है प्रॉपर्टीज को वो चाइल्ड क्लास होता है, और जो इनहेरिट होता है मतलब जो देता है वो पेरेंट है, और जो लेता है वो चाइल्ड है। तो देने वाला पेरेंट है, लेने वाला चाइल्ड है। तो इसका अलग अलग नाम है। अगर यहाँ पे चाइल्ड क्लास बोलोगे तो यहाँ पे पेरेंट क्लास बोलना, अगर सब क्लास बोलोगे तो यहाँ पे super क्लास बोलना। उसी तरह अगर यहाँ पे डेराइव्ड क्लास बोलोगे चाइल्ड को तो यहाँ पे बेस क्लास बोलना। अब हमें इसका एग्जाम्पल देखना है कि ये होता कैसे है, मतलब इसका मतलब क्या हुआ।
प्रैक्टिकल करते हैं। सपोज़ हमारे पास हम्म, एक स्टूडेंट नाम का पहले से क्लास बना हुआ है। तो क्लास बनाने तो बताए थे कैसे बनाते हैं क्लास और क्लास का नाम, ठीक है। अब इसके अंदर में हम लोग क्या करते हैं, तो बहुत सारा तरीका है प्रोग्राम करने का। तो पहले हम एक तरीका बताते हैं। हम लोगों ने यहाँ पे क्या कर दिया, तो स्टूडेंट का रोल इक्वल टू ज़ीरो, नेम में अननेम्ड, चलो यही चीज है, रोल और नेम, ठीक है। अब इसके अंदर में एक method बनाओ कि डिफाइन प्रिंट डेटा, यहाँ पे सेल्फ लिखना पड़ता है हम लोगों को। प्रिंट डेटा में क्या करेंगे, रोल और नेम को प्रिंट कर देंगे, self dot roll, self dot name. तो हमारा एक स्टूडेंट नाम का क्लास है जिसके अंदर में रोल है और नेम है, और प्रिंट डेटा के थ्रू हम इसको प्रिंट भी करा दिए रोल और नेम को। तो ये तो सेल्फ लिखना पड़ता है ना हम लोगों को। सेल्फ मतलब जो ऑब्जेक्ट के थ्रू ये कॉल होगा उसी ऑब्जेक्ट का रोल को प्रिंट करेगा और नेम को प्रिंट होगा, और यहाँ पे ऑब्जेक्ट पास हो जाता है, ये बताए थे हम। अब क्या होता है, चलो एक दूसरा क्लास बनाते हैं हम लोग, क्लास रिजल्ट। मान लो एक एग्जाम हो रहा है किसी का, उसमें रिजल्ट निकलेगा, तो ना क्लास एक बनाएँगे, रिजल्ट निकलेगा। तो रिजल्ट में भी तो कोई स्टूडेंट होता है ना, किसी स्टूडेंट का ही रिजल्ट होगा। तो अगर कोई स्टूडेंट का रिजल्ट होगा तो उस स्टूडेंट का रोल होगा, नेम होगा। तो रोल और नेम तो पहले से यहाँ पे दिया हुआ है स्टूडेंट के अंदर में, तो हम यहाँ पे फिर से रोल नेम क्यों बनाए? तुम चाहो तो यहाँ बना सकते हो। कैसे? Roll equal to zero, name equal to unnamed और marks equal to zero point zero. इसको प्रिंट करा दो। तो डिफाइन किया एक फंक्शन को, print data, print self dot roll, self dot name, self dot marks. अभी हम inheritance नहीं कर रहे हैं, हम बता रहे हैं, मतलब कि ये अलग क्लास है, ये अलग क्लास है, हम इनहेरिट नहीं किए हैं इसके अंदर में, ये अलग क्लास है, ये अलग क्लास है। चलो दोनों का ही ऑब्जेक्ट बनाओ। तो कैसे करते हैं, स्टूडेंट का एस इक्वल टू स्टूडेंट और इधर रिजल्ट का आर इक्वल टू रिजल्ट बन गया। चलो एस का कॉल करो प्रिंट डेटा को, ये तो एस का था, S dot print data, अब ये आर है, R dot print data, run कराओ। तो ये जीरो अननेम्ड किसका प्रिंट कर रहा है? एस डॉट प्रिंट डेटा, क्योंकि एस के अंदर में सिर्फ यही था ना, रोल और नेम। और ये zero unnamed zero point zero किसका प्रिंट कर रहा है? तो ये रिजल्ट का प्रिंट कर रहा है, क्योंकि आर के प्रिंट डेटा में रोल नेम मार्क्स तीनों है। तो हम लोगों ने ये दो इंडिपेंडेंट क्लास बनाया, अलग अलग, ये अलग क्लास है, ये अलग क्लास है, यहाँ पेरेंट चाइल्ड नहीं है ये लोग। अभी हम लोग देखेंगे कि पेरेंट चाइल्ड कैसे होता है, कैसे क्या फायदा मिलेगा इससे हमें। तो ये प्रोग्राम समझ में आया सबको कि ये दो अलग डिफरेंट क्लासेस हैं, दोनों का अलग अलग ऑब्जेक्ट बना के हम लोग कॉल किए। बोलो इतना दूर तक क्लियर है सबका? हम्म,
Yes sir.
ठीक है। तो यहाँ पे देख के क्या लग रहा है कि रिजल्ट के अंदर में कुछ ऐसा प्रॉपर्टीज है जो पहले से किसी दूसरे क्लास में है, मतलब कि रोल और नेम ये तो ऑलरेडी यहाँ पे डिफाइंड है पहले से, तो क्यों ना हम उसी को यहाँ पे यूज कर लें, ये फिर से हमें दोबारा नहीं बनाना पड़ेगा। और प्रिंट के अंदर में रोल और नेम पहले से प्रिंट हो चुका है, अगर रोल नेम वहां से लेते हैं तो वो ऑलरेडी प्रिंट हो जाएगा अपने आप, हमें उसको प्रिंट नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, हमें उसे प्रिंट नहीं करना पड़ेगा। तो जब अगर कोई चीज पहले से कहीं पे बना हुआ है, अगर कोई चीज पहले से कहीं पे बना हुआ है तो उसे हमें दोबारा बनाने की जरूरत नहीं है। इसका मतलब कि ये जो प्रिंट डेटा है पहले से बना हुआ है, लेकिन उसमें दो ही प्रॉपर्टी है। ठीक है, ये जो प्रिंट डेटा था उसके अंदर में दो ही प्रॉपर्टी है। अब ये दोनों प्रॉपर्टी को हम एक्सेस कैसे करेंगे? तो inheritance के थ्रू। ठीक है, इसको हम लोग एक्सेस कैसे करेंगे? तो inheritance के थ्रू। अब हमें देखना है कि inheritance होता कैसे है। ठीक है, तो क्या करना होगा यहाँ पे हम लोग, ये जो स्टूडेंट क्लास है ये हमारा क्लास पहले से बना हुआ है, स्टूडेंट क्लास हमारा पहले से बना हुआ है। इसके अंदर में क्या क्या प्रॉपर्टीज है? रोल नेम, तो यहाँ से रोल नेम हटाओ, मतलब जो चीज पहले से है उसे हमें यहाँ पे वापस फिर से नहीं बनाना है, जो चीज पहले से है उसको हम इनहेरिट कर लेंगे, उसमें उतना दिमाग नहीं लगाना है। ठीक है, अब क्या है कि यहाँ पे जो प्रिंट डेटा है तो हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो इस प्रिंट डेटा को ऐसे ही रहने दो, यहाँ पे ये प्रिंट मत कराओ इसको, यहाँ पे क्या करो तो पेरेंट क्लास वाले को कॉल कर दो। जैसे स्टूडेंट को यहाँ से हटाते हैं हम लोग, हम क्या चाहते हैं कि स्टूडेंट नाम का एक पहले से क्लास बना हुआ है और रिजल्ट के अंदर में उसका प्रॉपर्टीज को हम इनहेरिट करना चाहते हैं। तो कैसे करोगे? जब कोई चाइल्ड क्लास बनाओगे ना तो उसके बगल में पैरेंथेसिस के अंदर में उसका पेरेंट क्लास का नाम लिख देना, बस हो गया। इसका मतलब कि स्टूडेंट पेरेंट हो गया, रिजल्ट चाइल्ड हो गया। मतलब जो बनाते हैं वो चाइल्ड है। तो रिजल्ट के आगे में क्लास लिखा हुआ है ना, इसका मतलब कि रिजल्ट क्लास हम बना रहे हैं, तो जो बनाते हैं वो चाइल्ड है और जो पहले से बना हुआ है वो पेरेंट हो जाता है। तो ये कर देने से क्या होगा? ये कर देने से होगा कि अब हमें ऊपर में स्टूडेंट क्लास के अंदर में जो जो प्रॉपर्टीज था वो सारा प्रॉपर्टी यहाँ पे आ चुका है। अब हमें दोबारा बनाने की जरूरत नहीं है। तो चलो ये दोनों भी इसके अंदर में आ गया, कैसे पता चलेगा? इसको फिलहाल डिलीट करते हैं। चलो मान लो स्टूडेंट के अंदर में हमारा दो मेंबर है, मेंबर डेटा, रोल और नेम। तो जब रिजल्ट स्टूडेंट लिख दिए तो रिजल्ट के अंदर में स्टूडेंट का सारा प्रॉपर्टी आ गया है। मतलब तुमको दिखाई दे रहा है रिजल्ट के अंदर में सिर्फ मार्क्स, बट रिजल्ट के अंदर में रोल भी है, नेम भी है और मार्क्स भी है। मार्क्स इसका अपना प्रॉपर्टी है, रोल और नेम वो पेरेंट से इनहेरिट किया है, ठीक है। तो चलो R dot result, R equal to result किया है तो रिजल्ट क्लास का ऑब्जेक्ट बना, मतलब इसके अंदर में रोल नेम मार्क्स तीनों होगा, रोल नेम भी होगा और इसका मार्क्स अपना भी होगा। और प्रिंट डेटा को करो तो रोल नेम मार्क्स प्रिंट हो जाएगा। जबकि देखो यहाँ पे रोल और नेम नहीं है, फिर भी हम यहाँ पे प्रिंट कर पा रहे हैं। क्यों? रोल नेम है नहीं बट है, तुमको दिखाई नहीं दे रहा है। क्यों? क्योंकि ये तो यहाँ से इनहेरिट कर लिया है स्टूडेंट क्लास से, मतलब कि तुम लिखे नहीं हो बट ये दोनों आ चुका है यहाँ पे। इसको बोलते हैं inheritance. रन कराओ, आया जीरो अननेम जीरो पॉइंट जीरो। अब बोलोगे ये जो प्रिंट कर रहा है ये रोल नेम मार्क्स प्रिंट कर रहा है, बट इस क्लास के अंदर में आर क्या है, रिजल्ट का ऑब्जेक्ट है ना, तो रिजल्ट के अंदर तो सिर्फ मार्क्स है, बट ये रोल नेम कैसे हो गया? वही ये चीज मत लिखो अभी, इनहेरिट मत करो। अब रन कराओ तो क्या बोल रहा है कि result object has no attribute roll, role तो है ही नहीं इसके अंदर में, तो लिख कहाँ से दिए तुम? लेकिन वही जब अगर हम लोग स्टूडेंट लिख देते हैं, इसका मतलब कि वो इनहेरिट कर लिया, इसका मतलब कि रोल नेम है। समझ में आ रहा सबको क्या बोला जा रहा है यहाँ पे? इसको inheritance बोलते हैं कि ऊपर वाले से वो ले लिया, इनहेरिट कर लिया, तो यही है inheritance. बोलो ये समझ में आया या कोई डाउट है इसमें? हम्म, हेलो, समझ में आया सबको inheritance?
Yes sir.
तो इसको हम लोग बोलते हैं सिंगल लेवल, मतलब एक क्लास को दूसरा क्लास इनहेरिट कर रहा है। मान लो ऐसा रहता है कि एक क्लास को दूसरा क्लास इनहेरिट कर रहा है, इसको तीसरा क्लास इनहेरिट कर रहा है, उसको चौथा क्लास, माने एक को दूसरा, दूसरे को तीसरा, तीसरे को चौथा, इसको बोलते हैं मल्टी लेवल। जैसे चलो यहाँ पे क्लास ए, इसको इनहेरिट किया क्लास बी, तो ये होता है सिंगल लेवल inheritance. यहाँ लेवल मतलब ये एक ही लेवल है ना। अब मान लो कि ए को इनहेरिट किया बी, बी को इनहेरिट किया सी, सी को इनहेरिट किया डी, ये क्या है? मल्टी लेवल, मल्टीपल लेवल्स है। तो single level inheritance, multi level inheritance, तो ये तो सिंगल लेवल है। पहले सिंगल लेवल को बढ़िया से खत्म किया जाए, उसके बाद मल्टी बनाएँगे। तो ये हुआ कि एक क्लास पहले से हम बना दिए हैं, उसके अंदर में कुछ प्रॉपर्टीज है। अगर हम दूसरा क्लास बना रहे हैं और जो पहले से क्लास बना हुआ है उसका प्रॉपर्टीज को सेम टू सेम हमको यहाँ पे लाना है, तो बस यहाँ बगल में उसका नाम लिख देना, वो सारा आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है। अब मान लो कि पेरेंट क्लास में एक method भी रहता है, मतलब पेरेंट क्लास का सिर्फ मेंबर डेटा को ये इनहेरिट नहीं करता है, उसका मेंबर डेटा मेंबर method दोनों को इनहेरिट करता है। मान लो बहुत सारा method बना दो, सबको इनहेरिट करेगा ये, सारे मेथड्स को, सारा मेंबर डेटा को, सबको इनहेरिट करेगा। तो अगर मान लो ये भी यहाँ पे रहता है तो हमको ये टोटल चीज यहाँ लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम क्या करते हैं कि पेरेंट क्लास का प्रिंट डेटा को कॉल कर देते हैं, तो वो रोल नेम प्रिंट कर देता है, तो ये यहाँ से हटा दो, मतलब कि वो तो पेरेंट क्लास में तो रोल नेम प्रिंट कराया ही है, तो यहाँ पे हमको रोल नेम प्रिंट नहीं कराना, यहाँ पे सिर्फ मार्क्स प्रिंट कराना है। बट जब आर का प्रिंट डेटा को कॉल करोगे तो आर का प्रिंट डेटा तो सिर्फ मार्क्स प्रिंट करेगा। एक सेकंड मैसेज कर दो। तो यहाँ पे क्या है, अभी देखो इसका आंसर क्या आएगा। रिजल्ट क्लास क्या किया है, तीनों को इनहेरिट कर लिया, तीनों प्रॉपर्टीज को, रोल को भी, नेम को भी, प्रिंट डेटा को भी इसके अंदर में। अब इसके अंदर में एक एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी है मार्क्स। अब जब इसका प्रिंट डेटा को कॉल करेंगे हम लोग तो क्या कॉल होगा, सेल्फ डॉट मार्क्स। देखो zero point zero self dot marks, यहाँ पे सेल्फ डॉट मार्क्स प्रिंट हुआ है।
हमें तो ये भी चाहिए रोल नेम भी। अब क्या करना होगा, तो क्या करो, इसी प्रिंट के अंदर से पेरेंट वाले के प्रिंट को कॉल कर दो, super dot print data, अच्छा सॉरी, रन कराओ, आया। मतलब कि जब हम लोग किसी क्लास को इनहेरिट करते हैं तो उसका सारा प्रॉपर्टीज यहाँ पे आ जाता है, तो उसका मेंबर डेटा के लिए हम डायरेक्टली उसको यूज कर सकते हैं, कुछ नहीं करना पड़ेगा। मेंबर डेटा को डायरेक्ट यहाँ पे नाम दे दो। कैसे हम लोग लिखे थे प्रिंट में, self dot roll, self dot name, self dot marks, यहाँ पे तो रोल नेम यूज कर पाते थे हम लोग यहाँ पे। बट अगर पेरेंट क्लास का किसी method को अगर कॉल करना चाहते हो यहाँ से, इसके method के अंदर से, चाइल्ड क्लास के method के अंदर से अगर पेरेंट क्लास का किसी method को कॉल करना है तो कैसे करोगे, super लगा के। super का मतलब ये बताता है कि पेरेंट क्लास, बताया था ना कि पेरेंट को हम लोग super भी बोलते हैं, super क्लास। तो ये बोल रहा है super, और ये क्या है, ये method का साइन है ना। कभी भी कोई method के बाद पैरेंथेसिस ओपन क्लोज करते हैं तो ये बता रहा method का साइन है। मतलब super मतलब पेरेंट क्लास का method को कॉल करो। कौन सा method, हो सकता है कि पेरेंट क्लास के अंदर में तीन चार method है, किसको कॉल करना है, प्रिंट डेटा वाले को कॉल करो। अब रन करो, देखो, बोलो ये समझ में आया सबको या किसी को डाउट है? हम्म, अगर मान लो यहाँ पे एक दूसरा method बनाओ, यहाँ पे रोल कॉमा नेम, तो this dot roll equal to roll, अच्छा सॉरी, बार बार जावा लिख देते हैं, जावा में दिस होता है, ठीक है, यहाँ पे सेल्फ है, self dot name equal to name, तो ये रोल नेम सेट कर दिए। हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे भी बनाते हैं def get data self comma roll comma name comma marks. इसमें तो दो ही चीज था ना, इसलिए हम दो में इनपुट लिए। इसमें तीन चीजें हैं, रोल नेम मार्क्स, क्योंकि रोल नेम को तो इनहेरिट किया है ना, रोल नेम मार्क्स यहाँ पे लिख दिए। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग कि super dot super dot get data, यहाँ पे नीचे क्या करेंगे हम लोग, self dot marks equal to marks. हम इसका मार्क्स में ये जो मार्क्स था वो घुसा दिए, क्योंकि मार्क्स तो यहीं पे है, बट हम लोग रोल और नेम पेरेंट क्लास से इनहेरिट किए हुए हैं, तो हम चाहे तो पेरेंट क्लास में कोई method था उसी को बोल देंगे भाई तुम इनिशियलाइज कर दो उसको। तो कैसे, super dot गेट डेटा को कॉल किया, तो क्या पास करना होगा, रोल नेम, यहाँ पे रोल कॉमा नेम पास कर दो। तो अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, आर डॉट गेट डेटा में रोल नंबर फाइव, नेम में फोर्टी कीपैड, मार्क्स फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन आया। बोलो ये प्रोग्राम समझ में आ रहा है? देखो एक बार फिर से हम समझाते हैं। पहले स्टूडेंट नाम का हम लोग एक क्लास बनाए जिसके अंदर में टोटल चार प्रॉपर्टीज है, दो मेंबर डेटा, दो मेंबर method. एक गेट डेटा मेंबर method है जिसमें रोल नेम में इनपुट लेने के लिए, और एक प्रिंट डेटा मेंबर method है जो रोल नेम को प्रिंट करने के लिए। चलो ये हो गया। अब हम एक रिजल्ट बनाना चाहते हैं, तो हमें रियल लाइफ में ऐसा क्या होता है कि रिजल्ट बनाने के लिए कोई तो स्टूडेंट होना चाहिए, किसी स्टूडेंट का ही रिजल्ट बनाएंगे हम लोग। तो हम क्या करते हैं कि रिजल्ट में स्टूडेंट को इनहेरिट कर लिए इस क्लास को। तो क्लास को इनहेरिट करने का मतलब क्या होता है, उस क्लास के अंदर में जितना सारा प्रॉपर्टीज है ये सब रिजल्ट के अंदर में आ गया। इसका मतलब कि रिजल्ट में क्या क्या चीज है, रोल है, नेम है यहां से, और इसका अपना मार्क्स है। मतलब इसके अंदर तीन मेंबर डेटा है, रोल नेम मार्क्स। तो रोल नेम पेरेंट से लिया हुआ है और मार्क्स इसका अपना खुद का है। इसके अंदर भी गेट डेटा प्रिंट नाम का method है। जरूरी नहीं है कि इसका method का नाम और इसका method का नाम सेम होना चाहिए, अलग भी रख सकते हो, ठीक है। तो मान लो कि यहाँ पे गेट डेटा कर दिए हम। गेट डेटा में क्या है, उसका सेल्फ रोल नेम ये सेट किए थे। इसका गेट डेटा में टोटल तीन मेंबर डेटा है ना इसके अंदर में, रोल नेम मार्क्स, तो हम लोग रोल नेम मार्क्स तीन सेट किए। वहां पे सिर्फ रोल नेम था तो रोल नेम सेट किए थे। तो अब क्या है कि इसके अंदर जब घुसेंगे तो हम देख रहे हैं कि पेरेंट क्लास तो इनपुट करा ही दे रहा था मेंबर डेटा में। तो तुम चाहो तो यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हो, इसको ना लिख के तुम ऐसे भी लिख सकते हो, self dot roll equal to roll, self dot name equal to name. मतलब कि इसके अंदर में रोल नेम तो है पेरेंट से लिया हुआ चीज, तो रोल नेम को तुम खुद से भी यहाँ पे इनिशियलाइज कर सकते हो। ये रोल चला गया सेल्फ डॉट रोल में, इसका रोल में भले यहाँ पे नहीं है लेकिन वो इनहेरिट किया हुआ है। नेम ये चला गया यहाँ पे, रन कराओ, आया अभी भी। बट क्या है ना कि कोड को तो हमको रीयूज करना है ना, जब पहले से बना हुआ है तो हम क्यों फिर से उसको कोड को लिखें, क्यों ना उसका पेरेंट क्लास को हम कॉल कर दें। तो पेरेंट क्लास के किसी method को वो method ही सेट कर देगा, हम क्यों सेट करें यहाँ पे। तो तुम खुद से भी कर सकते हो, बट हम नहीं करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि उसका तो ऑलरेडी है ही एक सेट करने वाला, अगर तुमको खुद से ही करना है तो फिर इसको मत लिखो, क्यों लिखोगे उसको। अगर खुद से ही तीनों प्रिंट करना है कि रोल भी प्रिंट करना है, नेम भी प्रिंट करना है, मार्क्स भी प्रिंट करना है, तो इसको कॉल मत करो, इसको भी डिलीट करो। जब खुद से ही यहाँ पे सब कुछ करना है तो पेरेंट वो लिखने की जरूरत क्या है।
और अगर पेरेंट में लिखे हो तो खुद से मत करो, मतलब पेरेंट में लिखने के बावजूद भी खुद से कर सकते हो, लेकिन जब कोई कोड पहले से लिखा हुआ है कि वो रोल और नेम के अंदर में डेटा इनिशियलाइज कर देगा, सेट कर देगा रोल और नेम का वैल्यू को, तो हम खुद से यहाँ पे क्यों सेट करें? हम क्यों ना पेरेंट क्लास में जब है ही तो उसको कॉल कर दें। तो कैसे कॉल करते हैं? super, और उसके बाद ये method का साइन डॉट, किस method को? गेट डेटा method को। उसमें क्या पास करना है हम लोगों को? रोल और नेम। ये तो ऑब्जेक्ट होता है ना जिसके थ्रू कॉल करते हैं, रोल और नेम पास करना है हमें। तो यहाँ पे रोल और नेम लिए थे ना हम लोग, रोल नेम पास कर दिए। और मार्क्स तो इसको नहीं दे सकते हैं पेरेंट को, क्योंकि पेरेंट तो मार्क्स को पहचानता नहीं है, वो तो रिजल्ट पहचानता है। क्योंकि पेरेंट के अंदर तो, स्टूडेंट के अंदर तो मार्क्स नाम का चीज था ही नहीं, इसलिए हम मार्क्स नहीं भेज सकते वहाँ पे। तो मार्क्स को हम यहाँ पे सेट कर दिए कि ये वाला मार्क्स जो है उसमें हम जो ये मार्क्स पास किए थे वो आ गया। अब देखो जब यहाँ पे हम लोग रिजल्ट में आए तो रिजल्ट के अंदर में क्या है, टोटल आठ, टोटल इसके अंदर में चार तीन सात मेंबर मेंबर है, तीन है ये member data roll name marks, और चार है मेंबर method, पेरेंट क्लास का गेट डेटा प्रिंट डेटा और चाइल्ड क्लास का गेट डेटा प्रिंट डेटा। तो हम लोग तो यहाँ पे रिजल्ट का ऑब्जेक्ट बनाए हैं, आर के थ्रू गेट डेटा को कॉल किए, इसका गेट डेटा में क्या पास किया, फाइव क्वार्टी कीपैड फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन, यहाँ फाइव क्वार्टी कीपैड फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन आ गया। तब super क्लास का ये गेट डेटा को कॉल कर दिया कि वो रोल नेम को सेट कर दे, रोल नेम भेज दिए तो क्या भेजे, फाइव भेजे और क्वार्टी कीपैड भेजे, तो फाइव क्वार्टी कीपैड यहाँ चला गया, वो रोल नेम में फाइव क्वार्टी कीपैड सेट कर दिया। इसका मतलब कि रिजल्ट में रोल नेम मार्क्स तीन चीज था, तो रोल फाइव हो चुका है, नेम क्वार्टी कीपैड हो चुका है, अब मार्क्स का बारी है, तो मार्क्स यहाँ पे सेट कर दिया हम लोग। ये जो मार्क्स दिए थे ना, तो सेल्फ डॉट मार्क्स, मैंने क्लास का मार्क्स में मार्क्स सेट कर दो। उसी तरह से हम लोग प्रिंट डेटा को कॉल किए, जब प्रिंट डेटा को हम तो आर वाले को किए प्रिंट डेटा, are क्या किया, तो ये देख रहा है कि रोल और नेम तो ऑलरेडी ऊपर में प्रिंटेड है, तो क्यों ना पेरेंट क्लास को ही बोल दे कि भाई आप ही प्रिंट कर दो। तो super के थ्रू प्रिंट डेटा को कॉल कर दिए। super लिखने का मतलब super method, super मतलब पेरेंट क्लास और ये है method का साइन, यही होता है ना, कोई भी method के बाद हम लोग ऐसा लिखते हैं, तो ये method का साइन मतलब super method. तो super क्लास पेरेंट क्लास का method को कॉल कर रहे हैं हम लोग, तो पेरेंट क्लास का प्रिंट डेटा को कॉल किए, तो ये रोल और नेम वो प्रिंट कर दिया और मार्क्स को ये खुद प्रिंट कर दिया। रोल नेम अपना पेरेंट से प्रिंट करवा दिया, मार्क्स को खुद प्रिंट कर दिया। यही है inheritance. बोलो समझ में आया सबको या किसी को डाउट है इसमें? हम्म, आया है inheritance समझ में सबको? कुछ तो बोलो, हाँ ना।
Yes sir.
बाकी लोगों को, बाकी लोगों को समझ में नहीं आया क्या? नहीं आया तो भी बोलो, बहुत सारा तरीका समझाने का। आ गया है तो भी बोलो कि समझ में आ चुका है।
ठीक है, चलो ये हुआ। तो ये तो बताया थे जो गेट डेटा कर रहे हैं, ये तो हम लोग इनिट method के थ्रू भी कर सकते हैं। कल बताया था ना कि जब हम लोग ऑब्जेक्ट बनाते हैं उसी टाइम में इनिट method कॉल हो जाता है, तो इसको क्या करो, गेट डेटा मत करो, इनिट कर देते हैं, तो हमको ये अलग से कॉल नहीं करना होगा। बोलो ये समझ में आ रहा है कि जब ऑब्जेक्ट बनाते हैं उसमें जो पास करते हैं तो उस time automatic init method call हो जाता है। बताए थे कल हम ऐसा लास्ट क्लास में। हाँ,
हाँ सर।
इनिट एक स्पेशल टाइप का method होता है जो अपने आप कॉल होता है कब, जब ऑब्जेक्ट बनाते हैं। तो इसमें जो डेटा पास किया यहाँ घुस गया। तो हम लोग सेल्फ super में भी पेरेंट क्लास में भी इनिट method तो बनाना पड़ेगा, वहाँ भी हम लोग चलो inheritance कर देते हैं, ये इनिट method बना के उसी के थ्रू इनिशियलाइज कर देते हैं, बस हो गया। तो हम super क्लास का इनिट method को कॉल कर दिए, मतलब कि एक लाइन यहाँ पे कम हो गया ना, अलग से एक method को हमको कॉल नहीं करना पड़ रहा। ये ऑब्जेक्ट बनाते समय ये पास हो गया तो ये इसमें पास हो गया। ये इनिट method क्या किया, अपना पेरेंट क्लास के इनिट method को कॉल कर दिया कि भाई तुम रोल और नेम को सेट कर दो, बाकी हम मार्क्स को देख लेंगे। रन कराओ, inheritance खत्म। Inheritance में यही था और कुछ नहीं है। हाँ, अब ये क्या रहा, तो ये सिंगल लेवल है। अब थोड़ा सा हम मल्टी लेवल बता, बता देते हैं कि मल्टीपल लेवल क्या होता है या मल्टी लेवल क्या होता है। ठीक है, तो एक अच्छा ये प्रोग्राम समझ में आया सबको, ये कैसे काम कर रहा है? ये स्टूडेंट पेरेंट है, रिजल्ट चाइल्ड है, कैसे पेरेंट का प्रॉपर्टी को एक्सेस कर रहा है, यूज कर रहा है उसको, आया है समझ में सबको? बोलो। अब इसका असाइनमेंट वगैरह मिलेगा तुम लोगों को सबको, उसके बाद ही क्लियर हो पाएगा कि सबको समझ में आया है कि नहीं। तो इतना दूर तक क्लियर है सबका?
Yes sir.
ठीक है, चलो इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं। तो हम लोगों ने क्या किया, एक स्टूडेंट नाम का क्लास बनाया, उसके अंदर में रोल और नेम लिख दिए। हम लोग एक रिजल्ट नाम का क्लास बनाए, स्टूडेंट क्लास को इनहेरिट कर लिया यहाँ पे। इसका मतलब रिजल्ट के अंदर में क्या क्या मेंबर डेटा है, रोल, नेम, मार्क्स, ये तीनों है ना। क्लास एग्जाम में चलते हैं, तो एग्जाम में क्या कर दिए, हम्म, Language equal to zero, subject का नाम लिख रहे हैं, math equal to zero point zero, science equal to zero point zero, arts equal to zero point zero. चलिए चार सब्जेक्ट एग्जाम में। तो एक स्टूडेंट नाम है क्लास का, एक एग्जाम नाम का हम क्लास बनाए जो स्टूडेंट क्लास को इनहेरिट किया, मतलब इसके अंदर में रोल आ गया, नेम आ गया और अपना चारों का चारों। हम यहाँ क्लास में गए, रिजल्ट ये किसको इनहेरिट किया, एग्जाम को, मतलब कि स्टूडेंट को इनहेरिट किया ये, एग्जाम को इनहेरिट किया ये। इसका मतलब इसके अंदर में, इसके अंदर जितना सारा चीज है सब आ गया। तो इसके अंदर क्या क्या चीज है, अपना पेरेंट का भी है और अपना भी है, मतलब कि इसके पास इससे ये इनहेरिट किया और इससे ये जब इनहेरिट कर रहा ना, तो दोनों का चीज यहाँ पे आएगा, क्योंकि इसके पास इसका चीज डायरेक्ट नहीं आएगा, इसके पास इसका चीज आएगा सारा चीज, बट इसका सारा चीज क्या है, सिर्फ चार नहीं है, ये दो छह भी है। क्यों? क्योंकि ये तो ऊपर से इनहेरिट किया है ना। यहाँ पे चलो हम क्या करते हैं, मार्क्स कर देते हैं equal to zero point zero. अब हम एक करते हैं, डिफाइन करते हैं कि गेट डेटा सेल्फ, हमें पे क्या क्या पास करना होगा, रोल पास करना होगा, नेम पास करना होगा, लैंग्वेज का मार्क्स पास कर दिए, मैथ का मार्क्स पास कर दिए, साइंस का मार्क्स पास कर दिए, आर्ट्स का मार्क्स पास कर दिए। यहाँ पे क्या करना होगा, this dot roll equal to roll, this dot name equal to name, this dot language equal to language, this dot math equal to math, this dot science equal to science, this dot arts equal to arts. तो रिजल्ट के अंदर तो roll, name, language, math, science, arts और अपना वाला मार्क्स, मतलब ये तो छह का छह है ही और अपना मार्क्स भी है, तो छह का छह में हम लोग इनपुट ले लिए यहाँ से। तो दिस का रोल मतलब रिजल्ट का रोल, रोल में ये जो रोल पास किए थे वो आ गया, इसका जो नेम था उसमें ये जो नेम पास किए हैं वो घुस गया, इसका जो मार्क्स था उसमें सॉरी लैंग्वेज जो था उसमें लैंग्वेज घुस गया। अब यहाँ पे क्या करते हैं, define calculate result, result calculate करो।
तो कैलकुलेट करते टाइम क्या होगा यहाँ पे? तो marks equal to this dot language plus this dot math plus this dot science plus this dot arts, सबको जोड़ देना होगा ना, तब तो ये टोटल मार्क्स निकला ना उसका, सबको हमको जोड़ देना होगा। डिफाइन प्रिंट रिजल्ट, रिजल्ट को प्रिंट करो, प्रिंट रिजल्ट। मतलब इस रिजल्ट के अंदर में तीन method है, एक तो गेट डेटा जो इसका लैंग्वेज, मैथ, आर्ट, साइंस सबके अंदर में इनपुट लेगा। एक कैलकुलेट रिजल्ट जो रिजल्ट कैलकुलेट करेगा, मतलब मार्क्स में पहले 0.0 था, जब कैलकुलेट रिजल्ट को कॉल किए तो ये सबको जोड़ दिया, और प्रिंट रिजल्ट, रिजल्ट को प्रिंट कर दिया, सॉरी मार्क्स में प्रिंट करेगा, मार्क्स। तो रिजल्ट में पास कर देते हैं। तो रोल में चला गया फाइव, नेम में चला गया क्वार्टी कीपैड, लैंग्वेज है फिफ्टी सिक्स पॉइंट सेवन, मैथ में, साइंस में, आर्ट्स में, तो मैथ में सेवेंटी एट, साइंस में नाइन्टी पॉइंट फाइव, आर्ट्स में सेवेंटी एट पॉइंट एट। अब आर, तो ये इनपुट तो हो गया, कैलकुलेट रिजल्ट को कॉल मत करो, तो देखो क्या होता है, इसको कॉल नहीं करेंगे। तो फिलहाल मार्क्स में जीरो पॉइंट जीरो है ना, तो इसको कॉल मत करो, डायरेक्ट प्रिंट कर दो। तो मार्क्स प्रिंट किया तो मार्क्स में जीरो पॉइंट जीरो प्रिंट करेगा। रन करो, क्या बोल रहा है, रिजल्ट टेक्स नो आर्गुमेंट। अच्छा ये तो हम लोग इनिट method के यहाँ से कॉल कर दिए है ना, ये तो होगा नहीं यहाँ, ये तो ऐसे होगा ना, तो आर डॉट गेट डेटा, ये तो गेट डेटा था ना, तो गेट डेटा को कॉल करना होगा। अब ये क्या बोल रहा है, दिस, अच्छा सही कहीं दिस लिख दिया क्या हम, बार बार ये हम सेल्फ को दिस लिख दे रहे हैं, सेल्फ सेल्फ, ये भी सेल्फ हुआ, ये भी सेल्फ हुआ, अभी भी कहीं दिस लिखा हुआ है। अच्छा ये सब सारा, चलो इसे कंट्रोल एच से रिप्लेस का ऑप्शन है, हाँ दिस के जगह पे सेल्फ रिप्लेस ऑल। चलो अब रन करो। ये जावा में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है, जावा Python में। और क्या बोल रहा है, marks is not defined, line number छब्बीस, छब्बीस में मार्क्स, मार्क्स अच्छा सॉरी सेल्फ डॉट मार्क्स होगा ना यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होगा, सेल्फ डॉट मार्क्स।
सेल्फ डॉट होगा, कहाँ कहीं छोड़ दिया क्या? सेल्फ डॉट, देखो 0.0 आया। क्यों आ रहा है 0.0? अब देखो हम लोगों ने एक रिजल्ट क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया, तो रिजल्ट क्लास का ऑब्जेक्ट में क्या क्या प्रॉपर्टीज होगा, मेंबर डेटा क्या होगा, तो roll, name, language, math, science, arts, क्योंकि ये एग्जाम को इनहेरिट कर रहा है और एग्जाम के पास ये तो चार है ही, अपना पेरेंट वाला भी है, टोटल छह एग्जाम के पास, तो ये एग्जाम से छह डेटा मेंबर को इनहेरिट करेगा ना, और मार्क्स अपना इसका सातवां मेंबर डेटा हो गया। अब इसका गेट डेटा में हम लोग कॉल किए जब, तो इसमें हम ये सब पास कर दिए, फाइव क्वार्टर कीपैड और चार सब्जेक्ट का मार्क्स, और यहाँ पे फाइव क्वार्टर कीपैड, तो ये सारा सेट कर दिया वैल्यू उसमें, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने रिजल्ट को कॉल कर दिया, तो मार्क्स में क्या था 0.0, जब रिजल्ट को कॉल किए तो सेल्फ डॉट मार्क्स तो 0.0 है। हम लोग तो कैलकुलेट मार्क्स को कॉल नहीं किए हैं, अगर कैलकुलेट मार्क्स को कॉल करेंगे तब तो ये जोड़ के और सेल्फ डॉट मार्क्स में चेंजेस करेगा। तो अभी क्या हो रहा है, 0.0 आ रहा है। अब क्या करो, इसमें एक बार चेंज कर दो, आर डॉट कैलकुलेट रिजल्ट है ना, कैलकुलेट रिजल्ट, तो हम लोग आर डॉट कैलकुलेट रिजल्ट को कॉल कर दिए। अब देखो आंसर क्या आएगा, 304 आ रहा है, क्योंकि जब इसको जोड़ोगे ना 304 ही आएगा। आठ और पाँच तेरह और सात बीस, जीरो हुआ, दो हुआ, दो और आठ दस, जीरो, दस और आठ अट्ठारह और छः चौबीस, चार दो बचा, सात और दो नौ, नौ अट्ठारह और सात पच्चीस और पाँच तीस, आ रहा उतना। मतलब अगर कैलकुलेट को कर रहे हैं तो ये क्या कर रहा है, सेल्फ का जो मार्क्स था ना, मार्क्स को चेंज कर दे रहा है, और अगर इसको नहीं करेंगे तो मार्क्स 0.0 था, 0.0 प्रिंट कर रहा है। तो यह है मल्टी लेवल inheritance. बोलो समझ में आ रहा है ये चीज कि Python में inheritance कैसे हो रहा है, एक को दूसरा क्लास इनहेरिट कर रहा है उसका सारा प्रॉपर्टीज को, इसका प्रॉपर्टीज को तीसरा क्लास इनहेरिट कर रहा है, ऐसे inheritance चल रहा है, मैंने कोई भी किसी का भी प्रॉपर्टी को इनहेरिट कर सकता है। तो क्लियर है इतना दूर तक? बोलो।
Yes sir.
अब जो यहाँ गेट डेटा है, हम चाहते हैं कि अलग से कॉल नहीं करना पड़े, तो उसको इनिट भी बना सकते हो, इसको इनिट भी बना सकते हो। तो अगर हम ऑब्जेक्ट बनाते टाइम ही कॉल कर देंगे तब तो यहाँ इनिट लिखना पड़ेगा ना, ऐसे। एक बार लिखते हैं, दो बार होगा, ठीक है। तो हम लोग को अलग से एक गेट डेटा नाम के method को कॉल नहीं करना पड़ा, जब ऑब्जेक्ट बना उसी टाइम में हम लोग पास कर दिए। तो ऑब्जेक्ट बनते समय जो डेटा पास करते हैं वो कहाँ पे जाता है, उसका इनिट method में, क्योंकि इनिट method अपने आप कॉल होता है, यही है ना।
आया समझ में? Inheritance में यही था। अब नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक होगा। अगर इसमें किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकते हो, अदरवाइज आज का क्लास हो गया। समझ में आया चीज inheritance कि एक क्लास का प्रॉपर्टी दूसरा क्लास इनहेरिट कर रहा है, इसको प्रैक्टिस करना होगा थोड़ा सा। अब कुछ असाइनमेंट वगैरह देंगे हम लोग, ठीक है? तो चलो हो गया।